Hello, Tayo! Click here to subscribe.
Getting lost.
ये वो जगह है जहां रेलगाड़ियां बनती हैं। नया नया छोटा टीटीपो यहाँ टेस्ट रन कर रहा है।
अरे वाह! आखिरी चक्कर थोड़ा सा और तेज। <laughs> चलो चले। <laughs>
टीटीपो, तुम्हें मोड़ पर रफ्तार कम करनी चाहिए।
ओ हाँ।
शाबाश टीटीपो।
इस बार तो ठीक था ना टियो?
कल से बहुत बेहतर था।
<laughs> मुझे पता है, मुझे मोड़ पर थोड़ा धीरे हो जाना चाहिए।
बस तुमने,
मैं भूल गया था, लेकिन बाकी सब तो मैंने ठीक किया ना।
लेकिन इस तरह से भूलने से काम नहीं चलेगा।
इसका मतलब मैं अभी चूचू टाउन नहीं जा सकता।
कोशिश करते रहो और थोड़ा इंतजार करो।
ठीक है।
कैसे हो टियो?
टोनी, अब तुम ठीक हो?
हाँ, मुझे लगा कि मेरी ताकत खत्म हो रही है, लेकिन तुम्हारा शुक्रिया, अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
<laughs> सुनकर अच्छा लगा।
हे, मुझे लगता है हम पहले नहीं मिले हैं।
आह, इससे मिलो, ये है टीटीपो।
<laughs>
अभी ये प्रैक्टिस रन्स कर रहा है।
आपसे मिलकर अच्छा लगा।
टीटीपो, <laughs> उम्मीद है कि जल्दी पटरी पर मिलोगे। टियो, अब मैं चलता हूँ।
<laughs>
ठीक है, अगर कोई परेशानी हो तो मुझसे मिल लेना। टोनी के जाते ही वहां दूसरी रेल आ गई।
ओ
सुबह के मजे ले रहे हो टियो?
हाय जीनी, बताओ मैं तुम्हारी क्या मदद करूं?
<laughs> ओ
मुझे एक छोटी सी चोट लग गई है।
अच्छा, कहां पर? आहा, ये रहा।
<laughs> हाँ, मुझे दर्द भी हो रहा है। ओ, इसे पहले कभी नहीं देखा।
<laughs>
ठीक कहा, क्योंकि ये एक बिल्कुल नई छोटी रेल है। इसका नाम है टीटीपो।
हाँ, हेलो टीटीपो।
ओह हेलो।
जीनी अब चूचू शहर में रहती है।
वाह, क्या बात है। <laughs> मेरा भी सपना है कि मैं वहां रहूं।
जरूर रहोगे जब तुम काम के लिए तैयार हो जाओगे।
मुझे लगता है मैं तैयार हूँ टियो।
<laughs> मुझे नहीं लगता। जीनी, चलो तुम्हें ठीक करवा दूं।
हाँ, ठीक है,
टीटीपो, मैं जीनी की हेल्प करके वापस आता हूं, तुम यहीं रुको।
ठीक है।
सवारी तैयार है, चलो अब चलते हैं।
चलो चले।
वाह।
वहां अकेले खड़े खड़े टीटीपो कुछ बोर होने लगा।
काश मैं घूमने के लिए चूचू टाउन जा सकता। हाँ? <laughs> मैं तेजी से वहां जाऊंगा और वापस आ जाऊंगा। <laughs>
टियो की इजाजत लिए बिना टीटीपो प्रोडक्शन प्लांट से बाहर चला गया।
अरे वाह! हाँ, कितना मजा आ रहा है।
अरे बच्चे, आज मुझे बहुत सारा काम करना है, तो क्या तुम थोड़ा तेज चलोगे?
जरूर।
बढ़िया।
वो अब भी मेरे पीछे है।
अरे बाप रे, क्या इतनी धीरे कोई रेल चलती है?
अब मैं क्या करूं? हाँ, मैं बाएं मुड़ जाता हूँ।
जैसे ही टीटीपो रास्ते से हटा, मालगाड़ी तेजी से आगे निकल गई।
बाय बाय कछुए, बाद में मिलते हैं।
टीटीपो ने देखा कि वो किसी अनजानी जगह पहुंच गया है।
मैं कहाँ आ गया? हाँ, चौराहे पर किसी से पूछता हूँ। हेलो, क्या आप मेरी मदद करेंगे? मैं कहाँ हूँ?
कहाँ हो तुम?
जल्दी हटो।
सुनो, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तुमने जाम लगा रखा है।
अरे क्या कर रहे हो तुम?
माफी चाहता हूँ।
हमको जल्दी जाना है।
जाने तो दो।
हटो, जल्दी करो।
क्या अब मैं वापस चलूं? नहीं, थोड़ा और आगे चलता हूँ। टीटीपो टीटीपो।
ये है बंदरगाह। टीटीपो काफी दूर निकल आया है।
ये मैं कहाँ आ गया? ओ, अरे ये तो टोनी है। टोनी! हाँ, डराना नहीं चाहता था। तुम उस ट्रेन जैसे दिखते हो जिसे मैं जानता हूँ। माफ करना।
अच्छा ये बताओ, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
पता नहीं, रास्ता भूल गया।
तुम्हें पता है कि ये जगह सिर्फ मालगाड़ियों के लिए है? यहाँ खतरा है, तुम जाओ।
जाऊं? ठीक है, लेकिन रास्ता नहीं पता, जाऊंगा कैसे?
उस रास्ते से जाओ, तुम्हें टर्न टेबल मिल जाएगी।
<laughs> शुक्रिया। शायद यही ठीक रास्ता है।
ओ, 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 क्या यही है वो? ओ, पता नहीं ये काम कैसे करता है।
पता नहीं ये काम कैसे करता है।
ये कौन बोला?
किसने कहा ये?
कौन है वहां पर?
ऊपर देखो। अरे बच्चे, अगर तुम जाना चाहते हो तो ट्रेन टर्न टेबल पर चढ़ जाओ।
टर्न टेबल पर चढ़ जाओ? क्या ये ठीक है? हाँ? <laughs> अरे वाह, काम बन गया। <laughs>
बिल्कुल, कहा था ना मैं गलत तरफ नहीं घुमाता।
तुम्हारा शुक्रिया। <laughs> लेकिन तुम कौन हो?
मैं हार्बर की सबसे ताकतवर मशीन हूँ। मेरा नाम है क्रेनी।
ओह, सच में? तुम्हें पक्का पता है? क्या टोनी ज्यादा ताकतवर नहीं?
क्या टोनी? <laughs> एक मालगाड़ी मेरी ताकत का मुकाबला करेगी?
क्या कहा, एक मालगाड़ी? तुम फिर से डींगे मारने लगे क्रेनी।
ओह टोनी, <laughs> बहुत दिनों बाद दिखे।
तुम अब भी वैसी ही बातें बनाते हो।
टोनी? <laughs>
टीटीपो, तुम यहाँ कैसे पहुँच गए?
मैं अपने आप ही निकल पड़ा और रास्ता भूल गया।
ओहो, मुझे अपना सामान लेने दो, फिर मेरे साथ चलना।
ठीक है।
क्रेनी, अपनी तारीफ करना बंद करो और मेरे कंटेनर्स लोड कर दो।
ओह टोनी, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था। ठीक है, चलो मैं काम शुरू करता हूँ। उठाया, लोड किया, लोड किया।
क्रेनी ने मेहनत से और जल्दी जल्दी काम किया।
आहा, हो गया।
वाह!
टोनी, अब तुम जा सकते हो।
वाह!
टीटीपो, तुम वापस चलने के लिए तैयार हो?
तुम्हें लगता है तुम इतने सारे कंटेनर खींच लोगे?
<laughs> चिंता मत करो, टोनी के लिए इतना भार खींचना कोई मुश्किल बात नहीं। ठीक कहा ना?
<laughs> यकीन नहीं होता तुमने मेरी तारीफ की। <laughs> चलो अब चलते हैं।
ठीक है,
बाय दोस्त। तुम्हें भी छोटे दोस्त।
Bye bye. मैं चलता गया, चलता गया और बंदरगाह में पहुंच गया।
<laughs> तो ये हुआ था।
पहुंचने वाले हैं टीटीपो।
ओ ये!
टोनी की मदद से टीटीपो प्रोडक्शन प्लांट में सुरक्षित वापस पहुंच गया।
यहाँ से हमारे रास्ते अलग अलग हो जाएंगे।
ओ, तुम्हारा शुक्रिया टोनी। अब अंदर चलता हूँ।
टीटीपो,
ओ टियो।
टीटीपो, पूरा दिन तुम कहाँ थे?
वो बात ये है, मैं जल्दी से बाहर घूमकर आना चाहता था।
तुम्हें मुझे पूछना चाहिए था, मैं परेशान था।
मुझे माफ कर दो।
तुम्हें कहीं लगी तो नहीं?
नहीं।
टीटीपो, अपना दरवाजा खोलोगे जरा?
हाँ जरूर।
बढ़िया। जाने के लिए तैयार हो?
जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन कहाँ?
अपने काम पर जाने के लिए। मतलब ये कि अब तुम चूचू शहर जा सकते हो।
क्या सच में टियो? वाह, क्या मैं अभी जा सकता हूँ?
अभी तो अंधेरा हो रहा है, हम कल सुबह चलेंगे। अब तुम जल्दी एक अच्छी रेल बनो और सोने चले जाओ।
ठीक है। <laughs> मुझसे कल तक का इंतजार करना मुश्किल हो रहा है। <laughs>
तो आखिरकार टीटीपो चूचू टाउन जाएगा। मुबारक हो टीटीपो।
मैं जा रहा हूँ चूचू टाउन।
ये ट्रेन प्रोडक्शन प्लांट है जहां नई ट्रेन्स बनती हैं और खराब ट्रेन्स को ठीक किया जाता है।
ला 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 ला
ये है हमारा दोस्त टीटीपो।
ला ला ला। <laughs> आज मैं जाऊंगा चूचू टाउन। <laughs> जल्दी करो टियो।
Good morning.
<laughs> हाँ बहुत।
तुम बहुत खुश लग रहे हो।
मैं चूचू टाउन में नए दोस्त बनाने के लिए बेताब हूँ। <laughs>
दिख रहा है। तो ठीक है, तुम अपना दरवाजा खोलोगे?
जरूर। क्या हम अभी जा रहे हैं?
बिल्कुल। ये मैं चढ़ा। ठीक है, अब चलना शुरू करो।
बढ़िया, चलते हैं चूचू टाउन। <laughs> ला ला ला।
अरे
<laughs>
टीटीपो, सामने एक रेल है, इसलिए थोड़ा धीरे चलो।
ठीक है। अरे वो कितनी धीरे चल रहा है।
ओ, वो डीजल है।
इस रफ्तार से शहर पहुंचने में देर हो जाएगी।
चिंता मत करो, हम पटरियां बदलने वाले हैं तो आगे निकल जाएंगे।
पटरियां बदल लेंगे। वो वाह!
मॉर्निंग डीजल, काम पर जा रहे हो?
<laughs>
हेलो टियो, ये कौन है? मुझे लगता नहीं कि हम पहले कभी मिले हैं।
ये नया है और चूचू शहर में रहने जा रहा है।
अच्छा, हेलो, मेरा नाम है डीजल, मैं भी चूचू टाउन में रहता हूँ। दोस्त बनोगे?
ठीक है, मैं हूँ टीटीपो। <laughs>
तो अपना काम पूरा करने के बाद तुमसे मिलता हूँ।
हाँ जरूर, Bye bye.
मिलते हैं।
सुनो टियो, ये डीजल कैसी ट्रेन है?
मालगाड़ी, ये भारी सामान लेकर चलता है।
वो थोड़ा धीरे चलता है, तुम्हें नहीं लगता?
हाँ, लेकिन ताकतवर है, तुमसे भी ज्यादा।
क्या? मुझे तो इतना ताकतवर नहीं लगता। ओ,
ये ट्रांसफर स्टेशन है। टीटीपो, क्यों ना हम यहाँ रुककर थोड़ा आराम करें?
ठीक है। <laughs> ओ, वाह, इतने सारे लोग! यहाँ इतने सारे लोग क्यों हैं?
क्योंकि यहाँ पर लोग एक से दूसरी रेल पर चढ़ते हैं।
Oh, very good morning Tio.
Hello Eric,
इस समय कहाँ जा रहे हो?
हम चूचू शहर जा रहे हैं। टीटीपो, हेलो कहो एरिक को।
हेलो, मैं हूँ टीटीपो।
<laughs> मिलकर अच्छा लगा टीटीपो। मैं भी टाउन जा रहा हूँ, साथ चलते हैं।
ठीक है, जब तुम चलना चाहो मैं तैयार हूँ। <laughs>
जरा ध्यान से।
वाह, वो ट्रेन कितनी तेज थी।
वो थी सिंग सिंग। वो एक हाई स्पीड ट्रेन है जो यात्रियों को ले जाती है।
वो इतनी तेजी से निकल गई कि मैं हाय भी नहीं कह पाया।
<laughs> वो बाद में चूचू शहर आएगी, तुम तब उससे मिल सकते हो।
<laughs>
तो चलो चलते हैं अब।
हाँ,
मेरे पीछे आओ।
चूचू।
Hello Eric.
ओह hello Tayo,
बहुत दिनों बाद दिखे।
हाँ, मिलकर अच्छा लगा।
ओ, मुझे नहीं लगता मैं इसे जानती हूँ। ये नया है।
इसका नाम है टीटीपो। ये हमारे साथ चूचू शहर में रहने जा रहा है।
हेलो, मेरा नाम टायो है।
हेलो, मैं हूँ टीटीपो। तुमसे मिलकर अच्छा लगा।
मुझे भी। फिर मिलूंगी तुमसे।
ठीक है, फिर मिलते हैं।
<laughs>
<laughs> वाह, ये ट्रेन कितनी लंबी है।
वो डीजल है, वही मालगाड़ी जिससे तुम पहले मिले थे।
ओह, डीजल कमाल का है।
लगता है टीटीपो डीजल की ताकत से प्रभावित हो गया।
ओह, हमें अभी और कितनी दूर जाना है?
टीटीपो, बस पहुंच गए हम।
ओ, <laughs> वाह, वाह।
आखिरकार टीटीपो चूचू शहर पहुंच गया।
टीटीपो, टीटीपो।
Hi mister Herb.
अरे तुम आ गए, मैं आता हूँ। <laughs> तुमसे मिलकर अच्छा लगा।
मैं एक नई रेल आया हूँ मिस्टर हर्ब। टीटीपो, ये ट्रेन मास्टर हैं, यहाँ के हेड चीफ। हेलो कहो।
Hello train master head chief.
ओह टीटीपो, तुम्हारा यहाँ स्वागत है। मुझे इन नामों से पुकारने की जरूरत नहीं है, सब लोग यहाँ मुझे मिस्टर हब कहते हैं। तुम भी मुझे ऐसे ही बुलाओ।
आपका शुक्रिया मिस्टर हब। ओ।
<laughs> सुना है टाउन में एक नई ट्रेन आई है।
ओ,
शायद तुम ही हो। तुमसे मिलकर खुशी हुई।
हाँ।
ओ, हाँ।
क्या हो गया टीटीपो?
क्या ये भी ट्रेन हैं?
क्या कहा तुमने?
कुछ नहीं, तुम बस औरों से अलग लगती हो, बस यही।
तुम्हें लगता है हम अलग दिखते हैं?
हाँ, हम दूसरी ट्रेन से कुछ अलग ही दिखते हैं।
हाँ, थोड़े से अलग। हमें समझने के लिए सुनो हमारा गाना। तैयार हो तो शुरू करते हैं।
जगह चूचू जगह चूचू, fix fix fix, fix fix, मेरा नाम है फिक्स।
lift lift lift, लिफ्ट लिफ्ट, मेरा नाम है लिफ्ट। फिक्स और लिफ्ट, लिफ्ट और फिक्स।
जब भी कुछ टूटे तो आए मिस्टर फिक्स
और उसका साथी लिफ्ट लिफ्ट।
फंस गए प्यारे,
मदद को पुकारे, दिक्कत ज्यादा हो या थोड़ी उसे ठीक करे जोड़ी।
<laughs> वाह, तुम दोनों बहुत अच्छा गाते हो।
हम शौक के लिए नाचते और गाते हैं, रेलों को ठीक करके भगाते हैं। ईस्ट और वेस्ट हम हैं बेस्ट।
<laughs> ठीक है, अब मैं समझा।
<laughs> हे फिक्स, एक रेल खराब हो गई है, क्या तुम मुझे ले चलोगे?
हाँ हाँ, क्यों नहीं,
यही तो इसका काम है।
टीटीपो, अपना ख्याल रखना। Good bye.
हाँ ठीक है, बाय बाय।
अपना ख्याल रखो टियो।
फिर मिलने आना।
हम शौक के लिए नाचते और गाते हैं, रेलों को ठीक करके भगाते हैं। ईस्ट और वेस्ट हम हैं।
एक और रेल आ रही है।
मैं आ गई मिस्टर हब।
ओह जीनी, अच्छा काम किया आज। जीनी।
जी?
शहर में एक नई रेल आई है।
जीनी, जीनी मैं हूँ टीटीपो।
ओह, तो तुम हो। एक बार फिर से हाय।
तुम एक दूसरे को जानते हो?
ओह, हम कल प्रोडक्शन प्लांट में मिले थे।
तब तो काम आसान हो जाएगा, क्योंकि मैं चाहता था कि तुम टीटीपो का ध्यान रखो।
जरूर, अगर कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हो।
तुम्हारा शुक्रिया जीनी।
एरिक, क्या तुम टीटीपो को उसकी रहने की जगह दिखा दोगे?
जरूर, मेरे साथ साथ आओ टीटीपो।
शुक्रिया। <laughs>
मुझे भी उनके साथ जाना चाहिए।
बाय बाय, तुम सबने पूरा दिन बहुत काम किया है, इसलिए जाओ और आराम करो।
ठीक है।
ठीक है।
<laughs> ओह, वाह!
हेलो, मैंने तुम्हें ट्रांसफर स्टेशन पर देखा था।
ओह,
क्या तुम नए हो?
तुमने मुझे कैसे देख लिया? तुम तो बहुत तेज जा रही थी।
तेज चलने के साथ ही मैंने तेजी से देखना भी सीख लिया।
बात तो ठीक कही। कितना मजा आता होगा।
हेलो दोस्तों।
ओ,
ये तो डीजल है।
<laughs>
<laughs>
ये डीजल है, तुम इससे मिल चुके हो।
हाँ?
हाय डीजल, मैंने तुम्हें सारे कंटेनर्स ले जाते हुए देखा था। तुम बहुत ताकतवर हो।
<laughs> वो इतने भी भारी नहीं थे।
मुझे उम्मीद है हम अच्छे दोस्त बनेंगे।
हाँ बिल्कुल।
तुम अपने रहने की जगह देखोगे?
दिखाइए। वाह, कितनी सुंदर जगह है ये।
हाँ, है ना?
<laughs>
इस तरफ टीटीपो।
ओ, ओ,
ये जीनी का घर है और ये मेरा, और वो है तुम्हारा।
ओ, हाँ, वाह, कितना अच्छा है। <laughs>
Good night टीटीपो।
अच्छे से सोना।
शुक्रिया, गुड नाइट। देखते हैं अंदर से कैसा लगता है। <laughs> तो ये है मेरा नया घर। <laughs> मेरे नए दोस्त बने और एक नया घर भी मिला। मैं सपना तो नहीं देख रहा। हाँ।
हमारे छोटे दोस्त टीटीपो के लिए आज का दिन बहुत खुशियों भरा रहा, लेकिन एक नए दिन की शुरुआत करने के लिए उसे अभी आराम करना है। Sweet dreams टीटीपो।
टीटीपो का पहला रास्ता।
हर सुबह चूचू शहर से रेलगाड़ियां अपने काम के लिए निकलती हैं।
एरिक अपनी शिफ्ट पर है, सिंग सिंग जा चुकी है और अब बारी है डीजल की। डीजल।
हाँ, मैं जाने के लिए तैयार हूँ।
तुम जा सकते हो, हमेशा की तरह सावधान रहना।
मैं सावधान रहूंगा मिस्टर हब। <laughs>
अब बारी है बूम बूम की। बूम बूम। यह नहीं है, आखिर है कहाँ?
बहुत बढ़िया लिफ्ट।
Thanks.
हाँ? जी मिस्टर हब।
बूम बूम का मुझे कुछ पता नहीं चल पा रहा है। क्या तुम इसकी लोकेशन ढूंढने में मेरी मदद करोगे?
<laughs>
जरूर, क्यों नहीं।
तुम तैयार हो?
मैं तो हमेशा तैयार रहता हूँ।
जब भी कुछ टूटे तो आए मिस्टर फिक्स
और उसका साथी लिफ्ट लिफ्ट।
फंस गए प्यारे,
मदद को पुकारें, दिक्कत ज्यादा हो या थोड़ी उसे ठीक करें जोड़ी, दिक्कत ज्यादा हो या थोड़ी उसे ठीक करें जोड़ी।
<laughs>
तो चले।
चीनी। Good morning.
Good morning Titipo.
काम पे जा रही हो?
हाँ, मैं काम पर जा रही हूँ।
वाह, काश मैं भी ऐसा कर पाता।
तुम भी जल्दी काम करने लगोगे। अब मुझे चलना चाहिए।
बाय, मजे करना।
शाम को मिलेंगे।
ठीक है। पता नहीं मुझे मेरा पहला रास्ता कब मिलेगा।
अब सब ठीक है।
Setter, good morning.
Good morning Jenny. यात्रियों के लिए डब्बे तैयार हैं, इन्हें जोड़कर जा सकती हो तुम। <laughs> मैं तुम्हारे लिए जगह छोड़ देता हूँ।
ठीक है। हाँ, शुरू करते हैं। तुम्हारा शुक्रिया setter.
You are welcome. अपना ख्याल रखना।
Bye.
Mister Hub.
ओ फिक्स, बूम बूम का कुछ पता लगा?
हाँ, मिल तो गया है, लेकिन
कुछ गड़बड़ है क्या?
ठीक हो ना तुम?
बूम बूम पटरी से उतरकर किनारे पर गिर गया है।
ओहो हो, ज्यादा चोट तो नहीं लगी?
ऐसा तो नहीं है, मुझे नहीं लगता मिस्टर हब, पर वो अपना काम करने के लायक नहीं बचा।
शुक्र है उसे ज्यादा चोट नहीं लगी है। फिक्स, तुम बूम बूम को ठीक कराने के लिए ले जाओ।
मैं ले जाता हूँ मिस्टर हब।
अब मुझे उसकी जगह किसी दूसरे को भेजना पड़ेगा।
Mister Hub.
Oh hello Jeenie.
Hello mister Hub.
अच्छा हुआ तुम आ गईं। बूम बूम आज अपने रूट पर नहीं जा सकता, तो क्या तुम उसकी जगह जा सकती हो?
मैं माफी चाहती हूँ, मैं पूरा दिन काम कर रही हूँ।
अरे हाँ, मैं भूल गया था। लेकिन फिर कौन?
मैं बताऊँ कैसा रहेगा टीटीपो?
हाँ, टीटीपो पता नहीं अभी टीटीपो काम कर भी पाएगा या नहीं।
मुझे लगता है बहुत अच्छे से काम करेगा।
बोर हो गया।
टीटीपो,
मिस्टर हब,
जल्दी से कंट्रोल रूम में पहुंचो।
ठीक है। मैं आ गया।
तो तुम आ गए।
आप मुझसे मिलना चाहते थे?
टीटीपो, क्या तुम आज एक रूट पर जा सकते हो?
मैं एक रूट पर? हाँ, मैं बिल्कुल जा सकता हूँ। <laughs>
शाबाश, तुम पर विश्वास कर रहा हूँ।
जी सर।
<laughs> जल्दी से डिपो जाओ, अपने साथ डिब्बे लगवाओ और फौरन निकल पड़ो।
जी सर। <laughs>
<laughs> हेलो, तो तुम हो ना नई रेल?
हाँ, मैं हूँ टीटीपो।
मेरा नाम है सेटर। मैं इस डिपो में रेलगाड़ी के सभी डिब्बे जोड़ता हूँ।
अरे वाह, तुमसे मिलकर अच्छा लगा।
मैंने सुना ये तुम्हारा पहला दिन है।
हाँ।
मुबारकबाद, तुम्हारे पीछे मैंने डब्बे लगा दिए हैं।
हाँ, शुक्रिया। <laughs> ठीक है, मैं पूरी तरह से तैयार हूँ।
शाबाश, अब तुम निकल पड़ो।
जी सर।
अपना अच्छे से ध्यान रखना टीटीपो।
शुक्रिया सेटर। <laughs>
छोटा टीटीपो अपने पहले रूट पर चल पड़ा।
सुरक्षित सफर करना टीटीपो।
जी बिल्कुल, शुक्रिया मिस्टर हब।
हाँ, उम्मीद है सब ठीक रहेगा।
टीटीपो टीटीपो।
टीटीपो अपने यात्रियों को लेने के लिए स्टेशन की तरफ तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन लगता है वो देर से पहुंचेगा।
अरे ये ट्रेन कहाँ रह गई?
कब आएगी?
ट्रेन आज काफी धीरे चल रही है ना?
लो आगे गाड़ी।
पता नहीं आज इतनी देरी क्यों हो गई।
ओह, माफी चाहता हूँ।
चलो आई तो सही।
चलो ठीक है, चलते हैं।
अब हम तैयार हैं, चलो चलें। मुझे जल्दी करनी होगी। ओ, आगे मोड़ है। ओ,
मोड़ पर तेज चलना खतरनाक होता है, इसलिए टीटीपो ने अपनी रफ्तार कम कर दी।
ओ, तेज चलना होगा। मैं देर से बिल्कुल नहीं पहुंच सकता।
ओह, अरे ये तो एरिक है। हेलो एरिक।
ओ टीटीपो, क्या ये तुम्हारा पहला रूट है?
<laughs> हाँ, काश बातें कर पाता, लेकिन अभी जाना है।
ओह, ये इतनी तेज क्यों जा रहा है?
<laughs> ओह, ये तो पुल है। मुझे पता है पुल पर धीरे चलना चाहिए, लेकिन कोई और चारा नहीं, मैं जल्दी में हूँ।
मेरी किताब।
चलो चले। ओह, मैंने कर दिखाया। <laughs> और मैं देर से भी नहीं पहुंचा।
ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आ गई है।
हम स्टेशन पर पहुंच गए। <laughs>
कितनी तेज चली ये ट्रेन आज तो।
न जाने इस ट्रेन को क्या हो गया।
बहुत ही बुरा सफर था।
यहाँ टीटीपो खुश हो रहा था, लेकिन उसके यात्री उससे नाराज थे।
मेरा पहला रास्ता अच्छा रहा। <laughs> अब वक्त है घर जाने का। <laughs> मिस्टर हब, <laughs> मैं वापस आ गया।
हम फिर मिल गए। आज का सफर कैसा रहा?
<laughs> मैं बिल्कुल सही समय पर स्टेशन पहुंच गया। <laughs>
एक बात बताओ टीटीपो।
जी?
तुम भूल गए थे कि पुल पर तेज स्पीड से नहीं चलना चाहिए।
ओ नहीं, लेकिन मैं नहीं चाहता था यात्रियों को देर हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा तेज चला।
अच्छा ये बताओ, क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें ये रूट क्यों दिया?
ओ जी नहीं।
चलो मैं तुम्हें बता देता हूँ। जो रूट मैंने तुम्हें दिया वो असल में बूम बूम रेल का था।
दुनिया की सबसे अच्छी ट्रेन बूम बूम। <laughs>
लेकिन आज सुबह जब वो पटरी के एक घुमाव पर पहुंचा,
मैं धीरे नहीं होऊंगा, बिल्कुल नहीं।
वो धीमा नहीं हुआ और तेज ही चलता रहा। और पटरी से उतर गया। मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, इसीलिए मैंने तुम्हें भेजा।
ओह, मुझे सोच समझकर फैसला करना चाहिए था, माफ कर दीजिए।
उदास मत हो, पहले दिन हर रेल से कोई ना कोई गलती होती है।
जानता हूँ।
हाँ?
ओ,
<laughs> मैं वापस आ गई। <laughs> हाय टीटीपो।
हेलो जीनी।
तो कैसा रहा तुम्हारा दिन?
देखते हुए कि इसका पहला रूट था, मुझे लगता है इसने काफी अच्छा किया।
वाह, बहुत बढ़िया टीटीपो।
ओ शुक्रिया।
टीटीपो, आज तुमने बहुत काम किया। उम्मीद है आगे भी ऐसे ही करते रहोगे।
क्या? इसका मतलब मैं आगे काम कर सकता हूँ?
<laughs> हाँ बिल्कुल, पर तुम अपने रूट पर हर रोज प्रैक्टिस करोगे।
<laughs> मैं वादा करता हूँ।
मुबारक हो टीटीपो।
<laughs> Bye bye mister Hub.
Bye, आराम करो।
छोटी रेलगाड़ियां अपने डब्बे अलग करने के लिए डिपो पर पहुंची।
अच्छा टीटीपो, तुम्हें आज डर नहीं लगा?
सच कहूँ, मेरे पहिए कांप रहे थे।
<laughs>
<laughs> मुझे भी डर लगा था, लेकिन सब ठीक हो गया।
ठीक कहा जीनी ने।
शुक्रिया दोस्तों।
छोटी रेलगाड़ियों का काम पूरा हो चुका है और अब समय है घर जाने का।
गुड नाइट टीटीपो, कल सुबह मिलते हैं।
ठीक है, गुड नाइट एरिक। घर से अच्छी कोई जगह नहीं। <laughs>
टीटीपो आज अपने पहले सफर पर गया। बहुत बढ़िया टीटीपो।
मैं कोई गलती नहीं करना चाहता।
चूचू शहर की एक नई सुबह। ओ देखो, डीजल आ गया।
Diesel, good morning.
Good morning टीटीपो, कहाँ जा रहे हो तुम?
मैं प्रैक्टिस करने जा रहा हूँ।
तुम्हें प्रैक्टिस की बहुत जरूरत है। मैंने सुना तुमने बहुत गलतियां की अपने पहले दिन।
हाँ, शुरुआत में तो सब गलतियां करते हैं।
ऐसा नहीं है, मैंने तो कोई गलती नहीं की।
सच में? तुम शुरू से ही अच्छे थे।
बिल्कुल, मेरे काम का पहला दिन बहुत ही बढ़िया था। हुआ कुछ यूं। मैं जाने के लिए तैयार हूँ।
ओह, आ गए तुम। कमाल की रेल डीजल।
हाँ, ड्यूटी के लिए हाजिर हूँ मिस्टर हब।
सुनो, क्योंकि ये तुम्हारा पहला रूट है तो मैं तुम्हें अच्छी तरह से समझा देता हूँ।
रुकिए सर, कोई जरूरत नहीं है, मैंने पहले ही याद कर लिया।
ओह, कमाल कर दिया, तुम सबसे अच्छे हो।
<laughs> तो अब मुझे चलना चाहिए, फिर मिलेंगे।
जाओ डीजल जाओ, चूचू शहर का भविष्य तुम्हारे हाथों में है।
फिर अपने पीछे मालगाड़ी की लंबी लाइन लेकर मैं बंदरगाह की ओर चल पड़ा। <laughs> हेलो।
हाँ? जरूर वही मशहूर डीजल हो गए तुम, लेकिन आज तो बहुत ज्यादा सामान है।
चिंता मत करो, मैं संभाल सकता हूँ।
वाह, मतलब जो सुना था वो सच है। तो लोड करता हूँ। ये एक, ये दो, ये तीन। लो हो गया।
मैं जा रहा हूँ, अगली बार मिलता हूँ।
बाय, ध्यान से जाना।
ये मैं चला। मुझे लगता है ये ट्रेन डीजल है।
हाँ, मैं उसका फैन हूँ।
हाँ। इतना भारी सामान अपने पहले ही दिन खींचकर ले जाने वाली मालगाड़ी सिर्फ मैं ही हूँ।
वाह!
मजा आया?
बहुत ज्यादा।
आना ही था। हाँ हाँ,
तुम्हारी शिफ्ट का समय हो चुका है।
ठीक है मिस्टर हब, फिर मिलेंगे। मुझे जाना है। मुझे विश्वास है तुम अपने रूट पर बेहतर करोगे।
शुक्रिया। ठीक है, मैं बेहतर कर सकता हूँ। आज मैं पूरा दिन प्रैक्टिस करूँगा।
टीटीपो प्रैक्टिस करने के लिए प्रोडक्शन प्लांट की तरफ चल पड़ा।
तो टियो, सफर कैसा चल रहा है?
बहुत अच्छा और आरामदेह। प्लेटफॉर्म पर रुक कर दिखाओ।
ठीक है, मुझे धीरे हो जाना चाहिए। मैंने कोर्स पूरा कर लिया।
बहुत बढ़िया टीटीपो।
<laughs> सुनो टियो, क्या मैं थोड़ी और प्रैक्टिस कर लूं?
क्यों नहीं, जितना चाहो उतना कर लो। मैं तैयार हूँ, अब चलो।
बढ़िया।
टीटीपो ने पूरे दिन प्रैक्टिस की और रात को चूचू शहर लौट आया।
जब यात्री बैठे हो तो सफर आरामदायक होना चाहिए। कभी झटके से मत रुको, हमेशा धीरे हो जाओ।
टीटीपो,
ओ, हाय जीनी,
इतनी रात को क्या कर रहे हो? कल तुम्हें काम करना है।
हाँ हाँ, और कल मैं बहुत अच्छा करके दिखाऊंगा।
धीरे धीरे तुम सब सीख जाओगे, चिंता मत करो।
शुक्रिया जीनी, थोड़ी और प्रैक्टिस कर लेता हूँ, फिर सोऊंगा।
ठीक है, मैं तो सोने जा रही हूँ।
तो अब फिर से प्रैक्टिस शुरू करते हैं।
ऐसे तो वो बहुत थक जाएगा।
ढलान पर कभी तेज मत चलो।
टीटीपो, टीटीपो, तुम्हारे रूट का समय हो रहा है, तुम अब तक पहुँचे क्यों नहीं?
मुझे माफ कर दो, मैं भी आ रहा हूँ। मिस्टर हब, मैं जाने के लिए तैयार हूँ।
देर क्यों हो गई? तुम्हारा अलार्म नहीं बजा क्या?
मैं माफी चाहता हूँ।
यात्री इंतजार कर रहे हैं, जरा जल्दी करो।
ठीक है। अरे नहीं, आज तो दिन की शुरुआत ही गलत हुई। कोई बात नहीं, अच्छा सोचो तो सब ठीक हो जाएगा।
हेलो दोस्तों।
ओह हेलो, कैसे हो?
चलो चलो चलते हैं।
तो चलो चलते हैं। <laughs> मुझे नींद आ रही है।
अरे बच्चे, क्या हो रहा है ये? इतनी धीरे क्यों चल रहे हो तुम?
मुझे माफ कर दो, मुझे झपकी आ गई होगी। टीटीपो ध्यान दो। लो पहुंच गए। रुकने से पहले रफ्तार कम करो। हम स्टेशन पर पहुंच गए। ओह, मैं पहले रुक गया, निशान पर नहीं रुक पाया। ओह, जरा एक मिनट रुकिए। ओह, आप सब उतर सकते हैं अब।
मेरे सर में
झटका ही लगाना था तो बता तो देते कम से कम।
टीटीपो टीटीपो
टीटीपो।
हाय दोस्तों,
क्या बात है, फिर से गलती हो गई?
हाँ, मैंने फिर गड़बड़ कर दी।
<laughs> फिर से हो गई।
कोई बात नहीं, हर ट्रेन से शुरुआत में गलती होती है।
सबसे नहीं होती, डीजल ने बताया वो शुरू से ही अच्छा था।
क्या? ये डीजल?
हाँ, दूसरी ट्रेन ने उसकी तारीफ भी की थी।
<laughs> डीजल, तुमने फिर से डींगे मारनी शुरू कर दी?
नहीं नहीं, मैं तो।
टीटीपो, मैं बताती हूँ असल में क्या हुआ था।
<laughs> मैं जाने के लिए तैयार हूँ।
ठीक है। ओह, ये क्या डीजल? 1 2 3 4 5। तुम्हारे साथ इतनी सामान गाड़ी क्यों लगी है?
बहुत ज्यादा तो नहीं है।
अभी तुम बिल्कुल नए हो, इसलिए ज्यादा भार खींचना ठीक नहीं है।
मैं संभाल लूंगा, डरिए मत।
बिल्कुल नहीं, क्योंकि आज तुम्हारा पहला दिन है, तुम दो ही माल डब्बे लेकर जाओगे।
ठीक है सर। हाँ, वैसे इतने ज्यादा भी तो नहीं थे वो। हाँ, वो अंदर गए। ओह, कोई देख तो नहीं रहा मुझे। <laughs> मैं चुपचाप निकलता हूँ। <laughs> वाह, ये बंदरगाह कितना सुंदर है। हेलो मिस्टर क्रेनी, मैं नई मालगाड़ी डीजल हूँ।
हाँ, तो काम का पहला दिन है। हाँ, एक मिनट रुको बच्चे। एक, दो और हो गया।
हाँ, इतने ही मिलेंगे मुझे, मैं इससे ज्यादा ले जा सकता हूँ।
<laughs> ऐसा तुम्हें लगता है, पर ऐसा है बिल्कुल नहीं।
नहीं, मैं ज्यादा ले जा सकता हूँ।
सच में? ठीक है, अगर तुम कहते हो तो मैं रख देता हूँ। Loading loading loading. अब तो खुश हो तुम? पटरी पे ध्यान से चलाना।
<laughs> ठीक है, good bye mister Craney.
<laughs> Good bye, मिलते हैं बच्चे।
हाँ, जरूर नया होगा।
इतने सारे सामान के साथ तेज चलना खतरनाक होता है। <laughs> हाँ, मैं हर काम इतना अच्छा कैसे कर लेता हूँ? अब अपनी रफ्तार को आजमाता हूँ।
तो डीजल अपने काम के पहले दिन पर जमीन पर गिर गया था। अगर सही समय पर उसकी मदद नहीं की जाती तो वो दोबारा चूचू टाउन नहीं आ पाता। सच में? <laughs> ये है सच्चाई। गलत बात डीजल, उस दिन तुमने मुझे वो झूठी कहानी क्यों सुनाई थी?
वो मैंने झूठ बोला था, पर ये भी तो सच है कि हम सब पहले दिन गलती करते ही हैं।
ओ, क्या? मुझे तो याद नहीं।
<laughs>
हाँ, क्या गलतियाँ की थी?
वो कहानी मैं सुनाता हूँ। जीनी के पहले दिन सुबह बहुत बरसात हुई तो पटरियों के आसपास पानी जमा हो गया। जीनी ने ध्यान ही नहीं दिया और कीचड़ उछलकर उस पर लग गया।
हेलो दोस्तों।
हेलो। ओ
हंस क्यों रही हो?
ओ मॉम, उस रेल को देखिए कितनी गंदी है।
ऐसे नहीं बोलते बेटे।
क्या इसने कहा मैं गंदी हूँ? हैरानी की बात है। हाँ, मुझ पर कीचड़ लग गया। मैं कितनी गंदी लग रही हूँ। हाँ, काश मैं इसे धो पाती।
और जीनी अपने कीचड़ वाले चेहरे से इतनी परेशान थी कि वो एक स्टेशन पर रुके बिना ही चली गई।
हाँ, कितना अजीब लग रहा है।
ये क्या हो रहा है?
अब मैं क्या करूँ? हाँ, ये मैं कहाँ पहुँच गई?
और वो रास्ता भूल गई।
ये हम समुद्र के ऊपर कहाँ जा रहे हैं?
अरे
सीगल।
इतनी बड़ी गड़बड़ की थी इसने। <laughs> तुमने भी तो मेरी बात बताई थी।
हाँ, लेकिन मैंने बढ़ा चढ़ाकर नहीं सुनाई थी।
पर मैंने तो सिर्फ सच ही बताया है।
ये ठीक नहीं है।
तुम तो बोलो ही मत ये सब।
<laughs> बस बहुत हुआ, झगड़ना बंद करो। शुक्रिया दोस्तों। पहले मैंने सोचा तक नहीं था कि तुम दोनों ने गलतियां की होंगी, लेकिन तुम्हारी कहानियां सुनकर मेरी हिम्मत बढ़ गई है। <laughs> मैं बहुत खुश हूँ टीटीपो।
एक बात कहूँ, मेरी तरह बनने के लिए तुम्हें अभी बहुत ज्यादा वक्त लगेगा।
ये क्या कह रहे हो? तुम्हारा मुकाबला नहीं डीजल।
<laughs>
दूसरी रेलगाड़ियों से भी गलती हो जाती है। टीटीपो, मुझे विश्वास है कि कल तुम बेहतर करोगे।
मैं जाऊंगा खदान में।
खिली हुई धूप के साथ सुबह हो रही है। ये आया टीटीपो।
Good morning mister Hub.
Hello टीटीपो, आज तुम्हारी छुट्टी है।
मुझे पता है आज मुझे काम नहीं करना। क्या मैं बाहर खेलने जा सकता हूँ?
क्यों नहीं, जाकर खेलो।
वाह, मजा आएगा। <laughs> बाद में मिलता हूँ।
ठीक है, ध्यान रखना।
<laughs> बाहर आकर कितना अच्छा लगता है। <laughs> ओ डीजल, ओ हेलो डीजल।
ओ हेलो टीटीपो, कैसे हो?
तुम कहाँ जा रही हो? आज मेरी छुट्टी है इसलिए बाहर खेलने आ गया।
मुझे खदान में जाना है कुछ पत्थर लाने के लिए।
क्या खदान में? खदान क्या होती है?
वहाँ पर पत्थर निकालते हैं और मेरा काम बहुत ज्यादा मुश्किल और खतरनाक है। हाँ, तुम भी चलना चाहते हो?
क्या मैं आ सकता हूँ?
क्यों नहीं, आ जाओ तुम भी।
ओ, मेरे लिए रुको।
टीटीपो डीजल के पीछे पीछे क्वारी यानी खदान में गया।
डीजल, अभी और कितनी दूर जाना है?
बस पहुंचने वाले हैं।
तुम हर बार यही कहते हो, लेकिन हम चलते ही जा रहे हैं।
सब्र रखो मेरे दोस्त। <laughs> हे, वो रही खदान।
वाह, कमाल की जगह है। <laughs> वाह, ये जगह तो बहुत अच्छी है।
जरा संभाल के।
हाँ, वो तो कहा ही था मैंने तुमसे।
हे डीजल,
ओ,
कैसे हो भाई तुम?
<laughs> मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा काम पूरा हुआ, तुमसे बाद में मिलता हूँ दोस्त।
ठीक है, ध्यान रखना अपना तुम।
यहाँ से ये चट्टानें निकाल कर मशीन में डाल देते हैं, फिर वो बड़ी चट्टानें मशीन में टूटकर छोटे पत्थर बन जाते हैं।
बहुत बढ़िया।
फिर वो छोटे पत्थर हमारे डब्बों में भर दिए जाते हैं ले जाने के लिए।
ये सब कितना कमाल का है। ये क्या हो रहा है? वहाँ ऊपर देखो, वो पहाड़ तो टूट रहा है। हमें यहाँ से निकलना होगा। जल्दी करो डीजल।
<laughs> तुम डरो मत, वो विस्फोट कर रहे हैं चट्टानों को तोड़ने के लिए।
ओ, अब समझा।
डीजल, अगला नंबर तुम्हारा।
ठीक है, <laughs> यहीं इंतजार करो।
ठीक है।
डीजल खदान पर पहुंच गया है।
डीजल हाजिर है।
ठीक है, अपनी जगह पे आ जाओ।
ठीक है, अब पहुंच गया। लोडिंग के लिए तैयार हूं।
बहुत बढ़िया।
मैं पूरा भर गया हूँ। <laughs>
डीजल,
ओ, चलो चलते हैं।
तुम्हें लगता है तुम इसे खींच लोगे?
ये तो सभी मालगाड़ियों के लिए आम बात है।
क्या सच में?
बिल्कुल, उस तरफ देखो।
ओ, तुम ठीक कह रहे हो, ये बहुत मजबूत है।
हाँ सही कहा।
<laughs>
1 2 3 4 मालगाड़ी आ गई यार, हम हैं शक्तिशाली मालगाड़ियाँ, बजाओ हमारे लिए।
क्या ये हमेशा ऐसे ही गाते हैं?
हाँ, काम करते हुए गाना गाने में मजा आता है। <laughs> मुझे भी ये गाना आता है। 1 2 3 4,
बढ़े चलो बढ़े चलो, 1 2 3 4, बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो,
1 2 3 4, मालगाड़ी आ गई यार,
हम हैं शक्तिशाली मालगाड़ियाँ, बजाओ हमारे लिए तालियां।
ये बिल्कुल नहीं थक रहे हैं, कमाल की बात है।
बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो, 1 2 3 4, मालगाड़ी आ गई।
तो तुमको खदान में आकर कैसा लगा?
मुझे सच में बहुत मजा आया।
<laughs>
<laughs> मैं चाहता हूँ मैं खदान में काम करूँ।
शायद तुम्हें इस काम के लिए नहीं बनाया गया।
क्यों? मैं भी ये काम कर सकता हूँ।
ये काम इतना आसान नहीं है। <laughs>
मैं करके दिखाऊंगा। टीटीपो टीटीपो।
अगले दिन सुबह टीटीपो अपनी यात्रा शुरू करने के लिए तैयार है।
<laughs> काम शुरू। हम अब चलते हैं। Hello mister Hub.
Oh hello, good morning टीटीपो। तुम पर इतनी सारी धूल क्यों लगी है?
<laughs>
तुम्हें हमेशा खुद को साफ रखना चाहिए।
लेकिन धूल में तो मैं अच्छा लगता हूँ। इस समय तो मुझे काम पर जाना है, तो वापस आकर मैं खुद को धो लूंगा।
मुझे पता है तुम्हें अभी जाना है, लेकिन अगली बार अपने आप को साफ करके आना।
ठीक है, फिर मिलते हैं मिस्टर हब। <laughs> कल जो वो मालगाड़ियाँ देखी थी कितनी अच्छी थी। <laughs> 1 2 1 2। <laughs> ये बिल्कुल भारी नहीं है। अरे वाह! <laughs> वाह! <laughs> हाँ। <laughs> वाह वाह। <laughs> ओह, मैं तो स्टेशन पर पहुंच गया। आज मैं तेज आवाज में बोलूंगा, जैसे उन ट्रेन्स ने किया था। हेलो दोस्तों,
अरे अरे, कौन बोला?
कौन क्या बोल रही है?
आपका स्वागत है। तो चलो चलते हैं। <laughs> मुझे भी वो वाला गाना गाना चाहिए। बढ़े चलो बढ़े चलो, 1 2 3 4,
क्या हो गया इसे?
ये कैसा शोर है?
बढ़े चलो बढ़े चलो, 1 2 3 4, मालगाड़ी आ गई यार, हम हैं शक्तिशाली मालगाड़ियाँ, बजाओ हमारे लिए तालियां।
इसे बैठकर पढ़ भी नहीं सकता।
बढ़े चलो बढ़े चलो, 1 2 3 4, बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े। मैं वापस आ गया मिस्टर हब।
टीटीपो, ये बताओ तुम्हारे रूट पर आज क्या हुआ?
आज कुछ नहीं।
मुझे पता चला है कि तुम यात्रियों से चिल्लाकर बोले और फिर ऊंचा ऊंचा गाने लगे।
<laughs> कल खदान में मैं कुछ अच्छी ट्रेन से मिला था। मैं बस उनके जैसा बनना चाहता था। <laughs>
लेकिन तुम मालगाड़ी नहीं हो, तुम यात्री गाड़ी हो। अगर तुम ऊंचा बोलोगे या गाओगे तो सब परेशान हो जाएंगे।
मुझे पता है, लेकिन हमेशा चुपचाप काम करने में मजा नहीं आता। मुझे जोश वाला मजेदार काम चाहिए।
यात्रियों को लाना ले जाना भी मजेदार काम है। आज के बाद से तुम अपनी आवाज धीमी रखोगे।
जी सर। फ्रेट ट्रेन बनना ज्यादा मजेदार है। शायद मैं फिर से खदान में जाऊंगा।
मालगाड़ी को काम करता हुआ देखने के लिए टीटीपो खदान की तरफ चल पड़ा।
वाह, पता नहीं डीजल कहाँ है। वहाँ पर है। डीजल,
और टीटीपो, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
मैं देखने आया हूँ।
लेकिन ये मेरा आज का आखिरी चक्कर है और दूसरों का भी घर जाने का वक्त हो गया।
ओ अच्छा, लेकिन मैं तुम्हें काम करते देखना चाहता था।
हे दोस्त, तुम यात्रियों को ले जाने वाली रेल हो ना?
मैं? हाँ ठीक कहा, लेकिन सर आप क्यों पूछ रहे हो?
क्या तुम हमें शहर के स्टेशन तक ले जा सकते हो?
मैं लेके जाऊं?
हाँ, हमारी ट्रेन खराब हो गई है इसलिए यहाँ नहीं आ सकती।
एक दूसरी गाड़ी भी है, लेकिन अभी बहुत दूर है।
जरूर, मैं आप सबको लेके जाऊंगा। आप सबका। हाँ? अगर मैं ऊंचा ऊंचा बोलूंगा तो यात्रियों को परेशानी होगी। आप सबका स्वागत है।
<laughs> कितनी अच्छी रेल है।
हाँ, सही कहा।
तो चलो चलते हैं।
आराम से, धीरे धीरे। जब यात्री बैठे हो तो सफर आरामदायक होना चाहिए।
टीटीपो अपने खास यात्रियों के लिए ज्यादा ही सावधान है।
सुरक्षित और आरामदायक, हम पहुंच गए।
आखिरकार पहुंच गए। टीटीपो की वजह से मैं आराम से सो पाया।
<laughs>
हमें पहुंचाने के लिए धन्यवाद।
अब हम सुरक्षित घर पहुंच जाएंगे और जल्दी भी।
<laughs> मदद करके अच्छा लगा। <laughs> ओ, हाय डीजल।
टीटीपो। <laughs> तुम्हारा सफर तो अच्छा रहा ना?
हाँ।
तुमने उनका समय बचा लिया।
हाँ बिल्कुल, यात्रियों को लाना ले जाना भी बहुत अच्छा होता है।
अच्छा, मुझे लगा तुम मालगाड़ी बनना चाहते हो।
नहीं, अब नहीं। अपने यात्रियों को इतना खुश देखकर मुझे भी बहुत बहुत खुशी हुई।
ओह, <laughs> पर तुम मुझसे ज्यादा अच्छे नहीं हो सकते।
गलत कहा। तुम अच्छे हो तो मैं बहुत अच्छा हूँ।
<laughs> सच कहूँ तो आज तुमने बहुत अच्छा काम किया।
<laughs> सच में?
बिल्कुल ठीक। सामान या यात्रियों को लाना ले जाना दोनों जरूरी हैं। टीटीपो, डीजल, तुम दोनों ने आज बहुत अच्छा काम किया।